Welcome to our YouTube channel guys next episode के लिए लाइक का टारगेट 400 है। जैसे ही 400 लाइक्स हो जाएंगे तुरंत अगला एपिसोड आ जाएगा। तो अगर आपको जल्दी से नेक्स्ट एपिसोड चाहिए तो वीडियो को अभी लाइक करो। एपिसोड सिक्स। दूसरी ओर एक आदमी दुनिया की जानी मानी कंपनी रावत अंपायर में एक कॉन्फ्रेंस हॉल में बैठकर एक मीटिंग अटेंड कर रहा है। वो कोई और नहीं बल्कि रावत खानदान का एक लौता वारिस है, जिसका नाम है हर्षवर्धन रावत। देखने से वह तकरीबन तीस बत्तीस साल का होगा, जिसकी पर्सनैलिटी देखने से किसी महाराजा जैसी लग रही थी, जिसके सामने बड़े बड़े बिजनेसमैन को खड़ी होने में डर लगता था। वह अपनी मीटिंग खत्म करके वापस अपने केबिन में आता है। थोड़ी ही देर में हर्षवर्धन के ऑफिस का दरवाज़ा खुलता है और सामने एक बड़ी उम्र की औरत जिसने एक काफ़ी खूबसूरत सिल्क की साड़ी पहन रखी थी और जिसने काफ़ी महंगे गहने पहन कर रखे थे और जिसकी पर्सनैलिटी किसी रानी जैसी थी और जिसके सामने किसी की भी आवाज़ निकालने की हिम्मत नहीं होती थी। उसी के साथ एक लड़की खड़ी हुई थी जिसे एक छोटी सी वेस्टर्न ड्रेस पहनी हुई थी। उस औरत का नाम मीनल रावत था और वह हर्षवर्धन रावत की दादी थी, जिसे प्यार से लोग मीनल देवी कहकर भी बुलाते थे। हर्षवर्धन रावत किसी के सामने भी मजबूर नहीं होता था, लेकिन वह सिर्फ अपनी दादी के सामने मजबूर होता था। उसकी दादी काफ़ी सालों से चाह रही थी कि हर्षवर्धन शादी कर ले, लेकिन हर्षवर्धन शादी करना नहीं चाहता था। लेकिन दो दिन पहले हर्षवर्धन को एक मीटिंग के लिए एक बार में जाना पड़ा था और वहां पर वो एक एक्ट्रेस जबरदस्ती उस पर चल रही थी और उसके बाद उन दोनों के फोटोस वायरल हो गए थे। और वो आज एक्ट्रेस उसकी दादी के पास गई और उसने कहा कि वह प्रेग्नेंट है और इस बच्चे का बाप हर्षवर्धन है। यहाँ तक कि उसके पास एक फेक मेडिकल रिपोर्ट भी थी और उन दोनों की कई सारी तस्वीरें भी थी। उसकी दादी इस बात पर यकीन नहीं कर रही थी, लेकिन अगर यह सच होता तो इस बात से वह बहुत खुश हो रही थी, क्योंकि उसके पोते हर्षवर्धन के पास आज तक कोई लड़की नहीं थी और उनको तो लग रहा था हर्षवर्धन कहीं लड़कों को तो पसंद नहीं करता, इसीलिए वह अक्सर उसके लिए ब्लाइंड डेट भी अरेंज किया करती थी। और उसके पास जो लड़की खड़ी थी उसका नाम तानिया वर्मा था और वह एक एक्ट्रेस है। हालांकि मीनल देवी को लग रहा था ये लड़की काफ़ी सुशील और अच्छी है और वह उसके पोते हर्षवर्धन के लिए एकदम ठीक है, लेकिन हर्षवर्धन जानता था कि ये लड़की बिल्कुल भी अच्छी नहीं है और इस लड़की को उसके चाचा ने उसकी जिंदगी में आने के लिए अपॉइंट किया है।
जो उससे नफरत करते हैं और जो हर्षवर्धन की प्रॉपर्टी पर नज़र रखकर बैठे हुए हैं। मीनल देवी आते ही हर्षवर्धन से कहती है, क्या ये बात सच है? हर्षवर्धन अपने चेहरे पर बिना किसी एक्सप्रेशन के अपनी दादी मीनल देवी से पूछता है, क्या हुआ दादी माँ, आप किस बारे में कह रही है और आप था क्या कर रही है? अगर कुछ काम है तो मुझे फ़ोन कर लिया होता। उसकी दादी गुस्से में हर्षवर्धन से कहती है, यही कि तुम तानिया से प्यार करते हो और यहाँ तक कि तानिया तो प्रेग्नेंट भी है। ये सुनकर तो हर्षवर्धन थोड़ा सा चौंक जाता है, लेकिन उसके चेहरे के भाव अभी भी नहीं बदलते और वह अपनी दादी की ओर देखकर कहता है, नहीं दादी, ऐसा कुछ नहीं है। तभी उसकी दादी वह सारे प्रूफ दिखाती है और कहती है, तो ये सब कुछ क्या है? हर्षवर्धन उस लड़की की ओर देखता है और कहता है, मुझे तो इसका नाम तक नहीं पता, तो प्यार और बच्चे का तो बहुत दूर की बात है दादी माँ। उसकी दादी हर्षवर्धन से कहती है, क्या कह रहे हो तुम? मैंने ही तुम्हें इससे मिलवाया था, ये हमारे ही पड़ोस में रहती है। हालांकि इस सारे ड्रामे के बारे में हर्षवर्धन को कुछ पता नहीं था, इसीलिए वह पहले से प्रीपेड नहीं था। और तभी उसकी दादी कहती है, मैंने वकील को बुला लिया है, अगर वाकई में ये तुम्हारा बच्चा है तो तुम आज ही तानिया से शादी कर रहे हो और इस बारे में मैं और कुछ नहीं सुनना चाहती। तानिया बेचारा सा मुंह बनाकर मिनल देवी से कहती है, नहीं दादी माँ, अगर हर्षवर्धन मुझसे शादी नहीं करना चाहता तो आप उसे फोर्स ना करें। ये सुनकर तो हर्षवर्धन की आंखें छोटी हो जाती है और वह तानिया की ओर घूर कर देखता है और कहता है, क्या सच में यह मेरा ही बच्चा है? तानिया कहती है, हाँ ये तुम्हारा ही बच्चा है, लेकिन मैंने तो तुम्हें कभी छुआ भी नहीं, तो फिर यह बच्चा मेरा कैसे हो सकता है? तभी पानी अवश्य कहती है, उस दिन तुम नशे में थे और तुम्हें इस बारे में कुछ भी याद नहीं है। उसके बाद पानी है उन दोनों की एडिट की हुई कुछ तस्वीरें दिखाती है और हर्षवर्धन से कहती है, ये रहा, फिर तुम खुद देख लो अपनी आंखों से। कुछ सोचते हुए हर्षवर्धन अपनी आंखों में गुस्सा भरते हुए कहता है, ठीक है तो हम डीएनए डीएनए टेस्ट करवा लेते हैं। ये सुनकर तानिया हल्की सी डर जाती है, लेकिन दुखी होते हुए मीनल देवी का हाथ पकड़कर कहती है, नहीं दादी माँ, मैंने कहा था ना कि हर्षवर्धन यह शादी के लिए हाँ नहीं करेगा और मैं यह नहीं चाहती कि मेरे बच्चे को ये पता चले कि उसके पापा उस पर शक कर रहे थे कि वह उसका बेटा है या नहीं है।
इतना बोलकर वह फूट फूट कर रोने लगती है। मीनल देवी तानिया को एक अच्छी लड़की समझ रही थी, क्योंकि वह काफ़ी वक्त से उसे जानती थी। इतना ही नहीं, वह तो उसके पड़ोस में तक रहने के लिए आ गई थी। और तानिया जानबूझकर मीनल देवी से टकरा जाती थी, ताकि वो उसके नज़दीक जा सके। तभी मीनल देवी हर्षवर्धन से कहती है, मैं कुछ नहीं जानती, तुम आज ही इसे शादी कर रहे हो। हर्षवर्धन कुछ कहने की कोशिश करता है, लेकिन तभी उसकी दादी उसे कसम देकर कहती है, ये बात फाइनल है, तुम आज ही शादी कर रहे हो। इस वक्त हर्षवर्धन खुद को मजबूर समझता है। अभी वो अपनी दादी से कुछ और बोल ही पाता, तभी ऑफिस का दरवाज़ा खुलता है और सामने से एक प्यारी सी आवाज़ आती है। वो हर्षवर्धन की ओर देखकर कहती है, सरप्राइज, और जाकर हर्षवर्धन को गले लगाकर उसके गाल पर एक किस करती है। ये देखकर तो हर्षवर्धन, मीनल देवी और तानिया तीनों ही शॉक सोगड़ होकर उस लड़की की ओर देखते हैं। यहाँ तक कि कमरे में खड़ा हर्षवर्धन का सेक्रेटरी रजत भी आंखें फाड़कर उस लड़की की ओर ही देख रहा था। वो लड़की कोई और नहीं बल्कि अनाया ही थी। अनाया हर्षवर्धन से कहती है, हर्ष, मैंने तुमसे सुबह फोन पर कहा था ना, आज मैं तुम्हें सरप्राइज दूंगी, कैसा लगा मेरा सरप्राइज? हर्षवर्धन अभी भी चोकर अनाया की ओर ही देख रहा था। आज तक किसी ने भी हर्षवर्धन के चेहरे पर कोई भी भाव नहीं देखे थे, लेकिन आज पहली बार उसके चेहरे पर सॉफ्ट एक्सप्रेशन नजर आ रहे थे। हालांकि हर्षवर्धन अनाया को जानता नहीं था, लेकिन फिर भी वह अनाया से काफ़ी अट्रैक्ट हो रहा था। अनाया अपना गेटअप चेंज, हुलिया बदलना कर चुकी थी। उसने एक बहुत प्यारी सी साड़ी पहनी हुई थी और अपने बाल खुले रखे हुए थे और वह देखने में एकदम संस्कारी बहू लग रही थी। अनाया ने साड़ी इसलिए पहनी थी कि उसने एक बार सीमा आंटी के मुंह से सुना था कि उसकी सास को साड़ी पहने वाली लड़कियां बहुत पसंद आती है, इसलिए अनाया ने फ्लाइट से उतरते ही साड़ी पहन ली थी। हर्षवर्धन थोड़ी देर तो अनाया को देखता ही रह जाता है, क्योंकि अनाया लग ही इतनी प्यारी रही थी शादी में। एकदम गोरा चेहरा, ऊपर से कमर तक खुले बाल और पहनी हुई सिल्की की साड़ी, और साड़ी से बाहर जा रहा उसकी कमर का वो तिल और उसकी वो बड़ी बड़ी आंखें और चेहरे पर एकदम मासूम भाव। हर्षवर्धन अनाया की कमर पर हाथ रखते हुए कहता है, अच्छा हुआ तुम आ गई। इतना बोलकर हर्षवर्धन अनाया की एक्टिंग में साथ देता है, क्योंकि वह भी तानिया से छुटकारा पाना चाहता था, वरना आज उसकी दादी उसकी शादी तानिया से करवा कर ही दम लेगी। तभी अनाया पीछे मुड़ती है और पीछे मीनल देवी को देखती है, तो वह तुरंत हर्षवर्धन से दूर हो जाती है और हर्षवर्धन को डांटने के अंदाज में कहती है, हर्ष, तुमने बताया नहीं कि दादी माँ भी यहाँ पर आने वाली है।
ये सुनकर दो मीनल देवी और ज़्यादा चौंक जाती है और वह अनाया से पूछती है, क्या तुम मुझे जानती हो? अनाया कहती है, बिल्कुल दादी माँ, मैं आपको जानती हूँ। हर्षवर्धन आपके बारे में अक्सर बातें करते हैं। ये सुनकर तो मीनल देवी चौंक कर हर्षवर्धन की ओर देखती है और उधर हर्षवर्धन का हाल भी थोड़ा सा बेहाल था, क्योंकि वह डर रहा था कि अगर उसकी दादी ने इस लड़की को कुछ और सवाल पूछ लिए और इसे उसके जवाब सही सही नहीं आए तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तभी अनाया आगे बढ़कर मीनल देवी के पैर छू लेती है और कहती है, मेरा नाम अनाया कपूर है दादी माँ और मैं हर्षवर्धन की गर्लफ्रेंड हूँ। मुझे पता है हर्षवर्धन ने आपको मेरे बारे में कुछ नहीं बताया होगा, लेकिन मैं आपके बारे में सब कुछ जानती हूँ। ये सुनकर तो हर्षवर्धन भी चौंक जाता है, लेकिन वह बड़ी मुश्किल से अपने चेहरे के भाव छुपाता है। मीनल देवी अपनी शक भरी निगाहों से हर्षवर्धन और अनाया की ओर देखते हुए पूछती है, क्या सच में हर्षवर्धन से तुम प्यार करती हो? अनाया बड़ी मासूमियत से हाँ में अपना सिर हिला देती है। लेकिन मीनल देवी अभी भी अनाया से सवाल पूछती है, तुम दोनों कब से एक दूसरे से प्यार कर रहे हो? अनाया कॉन्फिडेंस से कहती है, पिछले दो सालों से दादी माँ। ये सुनकर तो मीनल देवी और हर्षवर्धन दोनों चौंक जाते हैं। फिर दादी माँ अनाया से पूछती है, हर्षवर्धन ने कभी बताया नहीं तुम्हारे बारे में? अनाया मुस्कुराकर कहती है, भले ही आपको मेरे बारे में ना पता हो लेकिन मैंने आपके बारे में हर्षवर्धन से बहुत सारी बातें सुनी है। ये सुनकर तो दादी माँ खुश होते हुए अनाया से पूछती है, क्या बताता था हर्षवर्धन मेरे बारे में तुम्हें? अनाया अपनी बातों में एक्साइटमेंट दिखाते हुए दादी माँ से कहती है, यही कि आपको फ्लावर्स का बहुत शौक है, यहाँ तक कि आपको बाहर आने वाली खास तरह की चाइनीज चाय का काफ़ी शौक है और इतना ही नहीं आपको एंटीक चीज़ें कलेक्ट करने का भी बहुत ज़्यादा शौक है और आपको खाने में स्वीट चीज़ें पसंद है, लेकिन आपके कोलेस्ट्रॉल और हाई शुगर की वजह से आप खा नहीं पाते। इसी की वजह से आप अक्सर अपना कुक रसोया बदल देती है। इतना बोलकर वह दादी माँ के नज़दीक जाकर दादी माँ से कहती है, आप चिंता मत कीजिए, मैं आपके लिए एक खास तरह की रेसिपी भी लाई हूँ। और फिर वो मुस्कुराकर कहती है, इस बार तो मैं आपके लिए बहुत अच्छी खास एंटीक पेंटिंग्स भी लाई हूँ। ये सब कुछ सुनकर तो मीनल देवी खुश हो जाती है। इतना बोलकर वह कोने में खड़े सेक्रेटरी रजत से कहती है, सेक्रेटरी रजत, आप ऑफिस के बाहर रखा हुआ पार्सल क्या अंदर ला सकते हैं? उसमें दादी माँ के लिए पेंटिंग्स है। थोड़ी देर तो सेक्रेटरी रजत ऐसे ही अनाया को घूर कर देखते हैं। फिर वह अपने बॉस हर्षवर्धन की ओर देखता है। हर्षवर्धन उसे अनाया की बात मानने के लिए इशारा करता है। उसके बाद सेक्रेटरी रजत तुरंत बाहर चला जाता है।
मीनल देवी अनाया के सिर पर हाथ रखकर कहती है, तुम वाकई में मेरे हर्षवर्धन की ही गर्लफ्रेंड हो सकती हो, क्योंकि इतना सब कुछ तो मुझे भी खुद के बारे में याद नहीं होगा जितना सब कुछ तुम्हें पता है मेरे बारे में। दूसरी ओर बैठा हुआ हर्षवर्धन भी यही सब कुछ सोच रहा था कि इस लड़की को मेरी दादी के बारे में इतना सब कुछ कैसे पता है, क्योंकि इसमें से कुछ बातें तो वह खुद भी नहीं जानता था अपनी दादी के बारे में। लेकिन अभी तानिया यही बैठी हुई थी। जब से अनाया इस कमरे में आई थी तब से ही अपने दिल में अनाया को कोस रही थी और नफरत से अनाया की ओर देख रही थी। वो मन ही मन सोचती है, ये लड़की अचानक कहाँ से आ गई और मेरा सारा प्लान चौपट कर दिया। यहाँ तक इस लड़की के बारे में मैंने तो कभी सुना भी नहीं है। फिर तानिया अपनी रोने की एक्टिंग करते हुए मीनल देवी से पूछती है, अब मेरे बच्चे का क्या होगा दादी माँ, कौन इसका ध्यान रखेगा? इतना बोलकर वह फूट फूट कर रोने लगती है। ये सुनकर तो मीनल देवी के चेहरे पर भी थोड़ी सी शिकन आ जाती है। एपिसोड सेवन। तानिया को इतना रोते हुए देखकर मीनल देवी थोड़ी परेशान होकर हर्षवर्धन और अनाया की ओर देखती है। तभी अनाया अपनी मासूम आवाज में मीनल देवी से पूछती है, ये लड़की कौन है दादी माँ? मीनल देवी कुछ कहने से हिचकिचा रही थी। तभी तानिया बोलती है, मैं हर्षवर्धन से प्यार करती हूँ और वह भी मुझसे प्यार करता है, और इतना ही नहीं मैं प्रेग्नेंट भी हूँ। तानिया को लगा था ये सब कुछ कहने से अनाया हर्षवर्धन से झगड़ कर वहाँ से चली जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। ये सुनकर तो अनाया एकदम चौंकने की एक्टिंग करते हुए कहती है, क्या तुम झूठ बोल रही हो? हर्षवर्धन पिछले दो सालों से तो मुझसे ही प्यार करता है और मैंने तो कभी तुम्हारा जिक्र उसके पास नहीं सुना है। ये सुनकर तानिया रोते हुए कहती है, तुम्हें यकीन नहीं होता तो तुम डॉक्टर के पास कंफर्म करवा सकती हो, लेकिन अगर हर्षवर्धन तुमसे प्यार करता है तो मैं तुम दोनों के बीच नहीं आऊंगी। मैं अपने बच्चे को लेकर यहाँ से चली जाऊंगी। तानिया ये सब कुछ जानबूझकर बोल रही थी ताकि वह मीनल देवी के सामने अनाया को बुरा साबित कर सके। अनाया भी तानिया का दिमाग पढ़ चुकी थी। वह मन ही मन मुस्कुराती है। फिर तानिया से अपनी मासूम सी आवाज में पूछती है, क्या सच में ये बच्चा तुम्हारा और हर्षवर्धन का है? तानिया कॉन्फिडेंस विश्वास से कहती है, बिल्कुल ये हम दोनों का ही बच्चा है। तभी अनाया उसे पूछती है, तुम्हारा नाम क्या बताया तुमने? तानिया थोड़ा इतराते हुए कहती है, मेरा नाम तानिया वर्मा है और मैं एक फेमस मॉडल हूँ। तभी अनाया कुछ सोचने का नाटक करते हुए कहती है, मैंने ये नाम सुना है, तानिया थोड़े घमंड से कहती है, सुना ही होगा क्योंकि मैं काफ़ी फेमस मॉडल हूँ और अब तो मैं एक्टिंग भी शुरू कर रही हूँ, तो अब मैं फेमस एक्ट्रेस भी बन जाऊंगी। तभी अनाया कुछ सोच कर कहती है, हाँ मैंने तुम्हारा नाम एयरपोर्ट पर सुना था, तुम्हारे बारे में न्यूज़ आ रही थी कि तुम कई सारे लड़कों के साथ सो रही हो और तुम्हारी काफ़ी सारी फोटोज़ भी न्यूज़ में आ रही थी। ये सुनते ही तानिया अपने असली रंग में आ जाती है और गुस्सा में कहती है, क्या बकवास कर रही हो तुम, मुझे बदनाम करने की कोशिश मत करो। इतना बोलकर वह अनाया पर हाथ उठाने ही वाली थी कि हर्षवर्धन उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है, खबरदार ऐसा कुछ किया तो। तभी अनाया अपनी मासूम सी शक्ल में कहती है, मैं सच कह रही हूँ, मैं तो तुम्हें जानती भी नहीं हूँ, तो फिर मैं तुम्हें बदनाम क्यों करूँगी, और मैं तो अभी अभी इंडिया लौटी हूँ, मैंने तुम्हारी न्यूज़ एयरपोर्ट पर ही देखी थी, इसीलिए मुझे याद आ गया। ये सुनकर मीनल देवी को भी अनाया की बातें जेन्युइन सच्ची लगती है और फिर वो उसे पूछती है, तुम अभी अभी एयरपोर्ट से लौटी हो? अनाया कहती है, हाँ दादी माँ, मैं फॉरेन में आर्ट और क्राफ्ट की पढ़ाई कर रही हूँ और इसलिए मैं फॉरेन में थी। मैं आज ही हर्षवर्धन को सरप्राइज देने के लिए इंडिया लौटी हूँ और सबसे पहले यहीं पर आई हूँ। अगर आपको यकीन ना हो रहा हो तो नीचे कार में मेरा सामान देख सकते हैं। ये सुनकर तो हर्षवर्धन भी थोड़ा चौंक जाता है कि यह अभी अभी इंडिया लौटी है और सीधे ही मेरे पास आ गई, जबकि मैं तो उसे जानता भी नहीं। तभी पास में रखा हुआ रिमोट उठाकर हर्षवर्धन का सेक्रेटरी रजत मिश्रा टीवी में न्यूज चैनल शुरू कर देता है और वाकई में वहां पर तानिया वर्मा के कई सारे स्कैंडल चल रहे थे। इतना ही नहीं, तानिया की एजेंसी कंपनी भी उसे अपने कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर चुकी थी और उसे एजेंसी कंपनी से बाहर निकल चुकी थी। यहाँ तक कि तानिया के नाम का पुलिस वारंट भी निकल चुका था, क्योंकि वह कुछ ड्रग पार्टीज में भी इन्वॉल्व थी। ये सब कुछ देखकर तानिया चौंक जाती है और हर्षवर्धन से गुस्से में कहती है, ये सब कुछ तुमने ही किया है मुझे बदनाम करने के लिए, ताकि तुम्हें मेरे बच्चे की रिस्पॉन्सिबिलिटी ना लेनी पड़े। अगर तुम्हें मेरे बच्चा नहीं चाहिए था तो तुम मुझे ऐसे भी बता सकते थे, तुम्हें मुझे बदनाम करने की क्या ज़रूरत थी। इतना बोलकर वह हर्षवर्धन को गुस्से में धक्का मारने के लिए हाथ ऊपर करती है। अनाया उसका हाथ पकड़कर उसकी नाब्ज चेक करती है और तानिया की ओर घूर कर देखते हुए कहती है, तुम झूठ क्यों बोल रही हो कि तुम प्रेग्नेंट हो? ये सुनकर तो मीनल देवी चौंक कर तानिया की ओर देखती है।
और तानिया के चेहरे के उड़े हुए भाव देख उन्हें भी अब तानिया पर शक हो रहा था। ये सुनते ही तानिया चौंक जाती है और कहती है, क्या मतलब है तुम्हारा, मैं वाकई में प्रेग्नेंट हूँ। अनाया उसका हाथ वापस पकड़कर उसकी नर्व चेक करते हुए कहती है, तुम प्रेग्नेंट नहीं हो, तुम प्रेग्नेंट थी, इतना ही नहीं तुमने खुद अपना अबॉर्शन करवाया है, तुम्हारा बच्चा गिरा नहीं है। ये सुनकर तो तानिया चौंक जाती है और उसके मुंह से गलती से निकल जाता है, तुम्हें कैसे पता? ये सुनते ही हर्षवर्धन और मीनल देवी घूर कर तानिया की ओर देखते हैं और तानिया को अभी समझ आ जाता है उसकी मुंह से गलती से क्या निकल गया। तो वह अपनी बात संभालते हुए कहती है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ये लड़की झूठ बोल रही है। तभी अनाया कहती है, तुम्हें लगता है मैं झूठ बोल रही हूँ, तो फिर चलो लाइफ केयर हॉस्पिटल की डॉक्टर शीतल से बात करके पूछ लेते हैं, जो तुम्हारी बहुत अच्छी दोस्त है और एक जानी मानी गायनोकोलॉजिस्ट। डॉक्टर शीतल का नाम सुनकर ही उसकी आंखों के रंग बदल गया था। ये देखकर हर्षवर्धन और मीनल देवी दोनों समझ गए थे कि अनाया ये सच बोल रही है। तभी उन लोगों के कानों में अनाया की आवाज़ पड़ती है और अनाया तानिया से कह रही थी, तुमने हाल ही में अबॉर्शन करवाया है और उसी की वजह से तुम्हारे बॉडी में ब्लड की कमी है, जो तुम्हारी रिपोर्ट में भी लिखा हुआ है, जो रिपोर्ट बाहर वायरल हो रही है उसमें। और अगर तुम्हें यकीन नहीं होता तो हम तुम्हारी मेडिकल चेकअप वापस भी करवा सकते हैं। ये सुनते ही तानिया डर जाती है और कहती है, नहीं ऐसा कुछ करवाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद वह कहती है, मुझे चक्कर आ रहे हैं, मुझे हॉस्पिटल जाना है। वो समझ गई थी कि उसका भांडा फूट चुका है, इसलिए वो वहां से भागने की कोशिश करती है। तभी हर्षवर्धन अपने सेक्रेटरी की ओर इशारा करता है और कहता है कि पकड़ लो इसे और यहाँ से लेकर चले जाओ। उसका सेक्रेटरी तुरंत उसकी बात मान लेता है। अभी वो तानिया को लेकर वापस जा ही रहा था कि तानिया चिल्लाकर कहती है, तुम पछताओगे हर्षवर्धन इस बात के लिए। तुम्हें क्या लगता है ये लड़की कौन है और वो तुमसे सच में प्यार करती है? ऐसा कुछ नहीं है। फिर वो एक नहीं देते हुए कहती है, ये लड़की सिर्फ तुम्हारे पैसों के पीछे ही है। अपनी इंसल्ट सुनकर अनाया उसके नज़दीक जाती है और उसके कान में धीमे से कहती है, अगर तुम नहीं चाहती कि तुम्हारे बच्चे के असली बाप कौन ये पता चले कि उसे बिना बताए तुमने उसका बच्चा गिरा दिया है, तो तुम यहाँ से चुपचाप चली जाओ। ये सुनते ही तानिया के चेहरे की हवाएं उड़ जाती है। फिर अनाया एक मिस्टीरियस स्माइल के साथ तानिया के कान में कहती है, गैंगस्टर जितेंद्र मल्हार वही है ना उसका बाप?
ये सुनते ही तानिया के चेहरे पर एक पसीने की बूंद उभर आई थी और वह धीमे से अनाया से पूछती है, क्या चाहती हो तुम मुझसे? अनाया कहती है, बिना किसी ड्रामे के इस शहर से गायब हो जाओ, और हाँ, जिसने तुम्हें ये काम करने के लिए भेजा है वहाँ जाकर रिपोर्ट देने की कोई ज़रूरत नहीं है, वरना अगर मैं तुम्हारे बारे में इतना सब कुछ पता कर सकती हूँ तो तुम जानती हो मैं तुम्हारे बारे में और क्या क्या जानती होगी। इतना बोलकर अनाया मुस्कुराकर उसे दूर हो जाती है और तानिया को आश्वासन देने लगती है। उन दोनों के बीच जो कुछ भी बात हुई वह ना ही हर्षवर्धन ने सुनी थी और ना ही मीनल देवी ने सुनी थी, लेकिन ये सारी बातें हर्षवर्धन का सेक्रेटरी रजत सुन रहा था, क्योंकि वह तानिया को पकड़कर खड़ा था। अनाया की इन बातों से उसके भी होश उड़े हुए थे और यह बात हर्षवर्धन उसके चेहरे के भाव से पहचान चुका था। तभी कमरे का दरवाज़ा वापस खुलता है और वहां पर मीनल देवी का बुलाया हुआ लॉयर शादी का कॉन्ट्रैक्ट लेकर आता है। मीना देवी उसे देखकर खुश होती है और हर्षवर्धन से कहती है, अब जब तुम किसी से प्यार करते हो तो मैं चाहती हूँ तुम आज ही शादी कर लो, क्योंकि अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो तुम वापस अपनी बात से मुकर जाओगे और पता नहीं वापस कब शादी करोगे। ये सुनते ही अनाया और हर्षवर्धन दोनों के चेहरे का रंग उड़ जाता है, क्योंकि अनाया भी यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हर्षवर्धन की मदद करने के लिए आई थी, वह कोई उसे शादी करने के लिए नहीं आई थी। तभी अनाया मीनल देने की बात काटते हुए कहती है, दादी माँ शादी की इतनी जल्दी क्या है, हम बाद में भी कर सकते हैं, अभी तो मेरे परिवार वालों को भी हम दोनों के बारे में नहीं पता है और मेरी स्टडी भी अभी अभी कंप्लीट नहीं हुई है। दादी माँ अनाया की बात काटते हुए कहती है, भले ही तुम ग्रैंड वेडिंग बाद में करो, लेकिन मैं चाहती हूँ तुम दोनों रजिस्टर मैरिज तो आज ही कर लो, ताकि और कोई लड़की मेरे पोते के पीछे ना पड़े और मुझे भी एक प्यारी सी पोता बहू मिल जाए जो मेरे इस पागल पोते को संभाल सके। इतना बोलकर दादी माँ लॉयर से कहती है, फॉर्म भर लो, शादी होगी हर्षवर्धन और अनाया की। लॉयर उनकी बातें सुनकर शादी के सर्टिफिकेट में सारी डिटेल भरने लगता है और हर्षवर्धन और अनाया की ओर दे देता है सिग्नेचर करने के लिए। हर्षवर्धन आखिरी कोशिश करते हुए अपनी दादी से कहता है, दादी माँ क्या आप सच में हम दोनों की शादी अभी करवा रही है? दादी माँ अपनी आवाज़ भारी करते हुए और ऑर्डर देते हुए कहती है, बिल्कुल अभी ही होगी। कोई रास्ता ना होते हुए अनाया और हर्षवर्धन दोनों ही उस पेपर पर साइन कर देते हैं। फिर लॉयर कहता है, आप दोनों यहाँ पर खड़े हो जाए और एक दूसरे को अंगूठियां पहना दे।
वह दो अंगूठियां भी उन दोनों को दे देता है। हर्षवर्धन कहता है, यह क्या है दादी माँ? दादी माँ कहती है, मैंने ये पहले ही तुम्हारी और तुम्हारी होने वाली वाइफ के लिए बनवा कर रखी थी। फिर वह दोनों एक दूसरे को अंगूठी पहनाते हैं और दादी माँ वहाँ खड़े हर्षवर्धन के सेक्रेटरी रजत से कहती है, इन दोनों की कुछ तस्वीरें खींच लो और मुझे भेज दो। एपिसोड एट। तभी लॉयर कहता है, मुझे भी आप दोनों की एक साथ में तस्वीर इस फोन में लगाने के लिए चाहिए। हर्षवर्धन और अनाया बिना किसी एक्सप्रेशन के तस्वीरें खींचवाते हैं और लॉयर और सेक्रेटरी वहां से चला जाता है। दादी माँ कहती है, आज ही तुम दोनों की शादी हुई है, तो मेरी तरफ से तुम दोनों के लिए ये गिफ्ट है। और वह एक होटल के स्वीट में हनीमून पैकेज गिफ्ट उसे देती ही। अनाया थोड़ा अजीब फील करती है, लेकिन वह दादी माँ के हाथ से वो लिफाफा ले लेती है। फिर वह दादी माँ से कहती है, दादी माँ अगर मैं आपसे कुछ मांगूं तो आप मुझे देंगे? ये सुनकर दादी माँ उसके सिर पर हाथ रखते कहती है, जी बिल्कुल बेटा, बोलो ना क्या चाहिए तुम्हें। अनाया कहती है, जब तक मेरे परिवार को इसके बारे में पता ना चले जाए और जब तक हम दोनों अपने रिलेशन को पब्लिक करने के लिए कंफर्टेबल ना हो जाए, क्या आप तब तक इस बात को छुपा सकती है कि हम दोनों की शादी हो चुकी है? दादी माँ शरारत करते हुए अनाया से कहती है, लेकिन इसकी एक शर्त है। अनाया कहती है, अब जो कहेगी मैं आपकी बात मानूंगी दादी माँ। दादी माँ कहती है, तुमने कहा तुम आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स की पढ़ाई कर रही थी, तो तुम्हें पेंटिंग्स अब बहुत अच्छी आती होगी। अनाया कहती है, हाँ दादी माँ आती है। दादी माँ एक्साइटमेंट में कहती है, तो फिर तुम मेरे लिए एक पेंटिंग बनाओगी? अनाया मुस्कुरा कर कहती है, दादी माँ मेरा प्रोफेशन पेंटिंग करना ही है, क्योंकि मैं एक पेंटर हूँ और आपकी विश तो मैं अभी पूरी कर सकती हूँ। इतना बोलकर जो रजत बाहर से पेंटिंग लाया था वो खड़ी होकर अनाया दादी माँ को देती है और कहती है, ये रही मेरे हाथ की बनी हुई पेंटिंग जो आपको चाहिए थी। दादी माँ वह पेंटिंग खोलकर देखती है तो उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है और चौंक कर अनाया से पूछती है, क्या ये तुम ही हो? दादी माँ को इतना चौंका देख हर्षवर्धन भी पेंटिंग की ओर आ जाता है और पेंटिंग पर लगा हुआ पेंटर का नाम देख हर्षवर्धन भी चौंक कर अनाया से पूछता है, क्या तुम ही पेंटर ना बी हो? अनाया हाँ में सिर हिला देती है और फिर दादी माँ से कहती है, क्या अब तो आप मेरी बात मानेगी? दादी माँ कहती है, ठीक है, ये कोई बड़ी बात नहीं है बेटा, जब तक तुम कंफर्टेबल ना हो जाओ और तुम्हारा करियर पूरी तरह से एस्टेब्लिश ना हो जाए तब तक हम किसी को नहीं बताएंगे कि तुम्हारी और हर्षवर्धन की शादी हुई है। और फिर वो हर्षवर्धन का हाथ पकड़ती है और उसके हाथ में अनाया का हाथ देते हुए कहती है, अनाया बिटिया का ख्याल रखना, ये बहुत प्यारी बच्ची है। इतना बोलकर वहां से चली जाती है। मीनल देवी के उस ऑफिस से जाते ही हर्षवर्धन और अनाया एक दूसरे से थोड़ा दूर खड़े हो जाते हैं और हर्षवर्धन जाकर अपनी चेयर पर बैठ जाता है और अनाया को अपने सामने रखी हुई चेयर पर बैठने का इशारा करता है। उन दोनों को देखकर ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा था कि थोड़ी देर पहले जो कुछ भी हुआ उसकी वजह और दोनों में कोई भी जगजीत आए हो। अनाया को थोड़ी देर पहले जो बच्चे जैसी हरकतें कर रही थी, अब उससे बिल्कुल विपरीत वह अपनी असली कॉन्फिडेंस भरे अंदाज में वापस आ चुकी थी और एकदम स्टाइल से जाकर सामने चेयर पर बैठ जाती है और बैठकर किसी को कॉल करके कहती है, ऊपर आ जाओ। हर्षवर्धन अनाया से पूछता है, तुम कौन हो और यहाँ क्या कर रही हो? तभी अनाया उसे कहती है, पहले अपने सेक्रेटरी से कहो नीचे एक लड़की खड़ी है, उसे ऊपर ले आए। हर्षवर्धन अपनी सेक्रेटरी रजत को अंदर बुलाता है और उसे उस लड़की को लाने के लिए कहता है। फिर वह अनाया की ओर देखते हुए कहता है, अब मेरे सवाल का जवाब दो। अनाया कहती है, मेरा नाम अनाया कपूर है। हर्षवर्धन कहता है, वह बाद में जानता हूँ कि तुम्हारा नाम क्या है, मुझे ये बताओ कि तुम यहाँ क्या कर रही हो और तुमने मुझसे शादी क्यों की? अनाया कहती है, मैं कोई यहाँ तुमसे शादी करने के लिए नहीं आई थी, मैं तो सिर्फ तुम्हें उस मॉडल से बचाने के लिए आई थी, लेकिन मुझे नहीं पता था कि तुम्हारी दादी हम दोनों की शादी ही करवा देंगे। हर्षवर्धन चेयर में पीछे की ओर टेक लगाते हुए कहता है, तो अब क्या चाहती हो कि तुम? फिर कुछ सोचते हुए कहता है, क्या तुम मुझे डाइवोर्स देना चाहती हो? अनाया उसी के अंदाज में उसी को पूछती है, बात यह नहीं है कि मैं क्या चाहती हूँ, यहाँ पर बात यह हो रही है कि तुम क्या चाहते हो। हर्षवर्धन कहता है, शादी कोई बच्चों का खेल नहीं होती। कला की हम दोनों एक दूसरे के बारे में कुछ भी नहीं जानते, लेकिन अब हम दोनों की शादी हो चुकी है, तो अच्छा होगा कि हम दोनों एक दूसरे की आदत डाल ले, क्योंकि मेरे लिए सदी जिंदगी भर का कमिटमेंट है। ये सुनकर अनाया उसकी ओर देखती है। अनाया की उसकी आंखों में सच्चाई नजर आ रही थी। वो उसकी मॉम की बताई हुई बात याद करती है। उसकी मॉम अक्सर कहती थी कि जिंदगी में एक सही लाइफ पार्टनर का होना जरूरी है तो जिंदगी काफ़ी खूबसूरत अच्छी गुजरती है। हालांकि अपनी पिछली जिंदगी में इस बात में वो धोखा खा चुकी थी। इस जिंदगी में उसे एक मौका मिला था हर्षवर्धन को अपनी जिंदगी में चुनने का और उस पर यकीन करने का। अनाया कुछ सोचती है और मन ही मन डिसाइड करती है कि वह हर्षवर्धन को एक मौका देगी। फिर वह हर्षवर्धन से पूछती है, तो तुम मुझसे क्या चाहते हो?
हर्षवर्धन कहता है, तुमने पहले ही दादी से कह दिया है कि हम दोनों की शादी अनाउंस ना की जाए तो हम दोनों के पास अभी वक्त है एक दूसरे को जानने का। मैं चाहता हूँ हम दोनों एक दूसरे को समझे। अनाया कहती है, ठीक है। तभी दरवाजे के अंदर हर्षवर्धन का सेक्रेटरी और अनाया की असिस्टेंट आ जाती है। उन दोनों को अंदर आता देख अनाया और हर्षवर्धन से कहती है, यह मेरी सेक्रेटरी है रेशमा शर्मा। अगर तुम मुझे कभी कांटेक्ट ना कर पाऊँ तो तुम इसे कांटेक्ट कर सकते हो। ये ज़्यादातर मेरे साथ ही होती है। फिर वह अपनी सेक्रेटरी रेशमा की ओर देखकर कहती है, तुम अपना कांटेक्ट नंबर सेक्रेटरी रजत को दे दो। और फिर अनाया रेशमा से कहती है, आज से ये तुम्हारे सेकेंड बॉस है। ये सुनते ही रेशमा आंखें फाड़कर अनाया की ओर देती है और फिर वह घूरकर हर्षवर्धन की ओर देखती है। हर्षवर्धन अनाया की ओर देखते हुए कहता है, लगता है तुम मेरे बारे में और मेरे स्टाफ के बारे में सब कुछ जानती हो। अनाया कहती है, हाँ मैं जानती हूँ और अब जब हम दोनों की शादी हो चुकी है तो तुम्हें भी मेरे बारे में सब कुछ जान ही जाओगे। हर्षवर्धन कहता है, हाँ बिल्कुल जानना है। तभी अनाया की सेक्रेटरी रेशमा सॉफ्ट होकर अनाया की ओर देखती है और उसे कहती है, मैम आपने शादी कर ली, वो भी इनसे आपने कहा था आप सिर्फ यहाँ पर इनकी मदद करने के लिए आई है और हम लोग तो कल ही वापस लौट रहे थे। अनाया कहती है, अब शेड्यूल बदल चुका है, पूरी टीम को यहीं पर बुला लो, आज से हमारा हेड क्वार्टर यहीं पर होगा, आज से हम सब कुछ मुंबई से ही डील करेंगे। उसकी सेक्रेटरी डरते हुए कहती है, लेकिन मैडम अगर आप यहाँ रही तो आपके लिए खतरा बढ़ जाएगा, ये बात आप भी जानती है। और फिर असिस्टेंट रेशमा अनाया की फिक्र करते हुए उसे कहती है, आप एक अजनबी के लिए इतना बड़ा जोखिम क्यों उठा रही है? ये सुनते ही अनाया की आंखें लाल हो जाती है और उसके पास से एक मर्द सोरा बाहर निकलने लगता है। वो गुस्से में पास में रखे टेबल पर अपना हाथ पटकती है और रेशमा की ओर देखती है। रेशमा अनाया का गुस्सा देख उसके सामने अपने घुटनों पर टिक जाती है और कहती है, सॉरी मेडन, आगे से ऐसी गलती नहीं होगी। अनाया अपनी आंखों में गुस्सा भरकर अपनी सेक्रेटरी रेशमा की ओर देखकर कहती है, क्या तुम्हें नहीं लगता मैं खुद को प्रोटेक्ट कर सकती हूँ? और ध्यान रखना मैंने अभी अभी क्या कहा, ये तुम्हारे सेकेंड बॉस है, इसका मतलब तुम बहुत अच्छे से जानती हो। फिर वो उसे कहती है, क्या मैंने जो तैयारी करने के लिए कही थी वह हो गई? रेशमा अनाया को गुस्से में देखकर अपना सिर झुका कर करती है, जी मैडम हो गई। फिर रेशमा अपनी जगह से खड़ी हो जाती है फिर अनाया खड़ी होकर जाते हुए हर्षवर्धन से कहती है, मैं जानती हूँ तुम मेरे बारे में पता लगाओगे, लेकिन तुम्हें मेरे बारे में और कुछ ज़्यादा पता नहीं चलेगा। तुम्हें जो कुछ भी जानना है तुम मुझे पूछ सकते हो। लेना अभी मुझे जाना होगा, मेरा जाना जरूरी है, मैं तुम्हें बाद में मिलूंगी। इतना बोलकर वो जाने लगती है। तभी हर्षवर्धन पीछे से कहता है, तुम भले अभी जा रही हो लेकिन मुझे ये पसंद नहीं कि शादीशुदा जोड़ा अलग रहे। आज से तुम मेरे साथ मेरे घर पर ही रहोगी, इसे हम दोनों को एक दूसरे को जानने में आसानी होगी। अनाया कहती है, ठीक है, मुझे अपने घर का एड्रेस दे देना, मैं आ जाऊंगी। हर्षवर्धन कहता है, मुझे तुम अपनी लोकेशन भेज देना, मैं तुम्हें लेने के लिए आ जाऊंगा। फिर अनाया वहां से जाते हुए अपनी सेक्रेटरी रेशमा से कहती है, तुम मेरा कार्ड सेक्रेटरी रजत को दे दो। और वो दोनों वहां से चली जाती है। उनके जाते ही हर्षवर्धन सेक्रेटरी रजत सकता है, मुझे अनाया की सारी डिटेल चाहिए। सेक्रेटरी रजत है कहता है और वहां से जाने लगता है। तभी हर्षवर्धन उसे यूज रोकते हुए पूछता है, अनाया ने तानिया से क्या कहा था जो तुम इतना चौंक गए थे? फिर सेक्रेटरी रजत जो कुछ भी अनाया ने तानिया से कहा था वह हर्षवर्धन को बता देता है। ये सुनते ही वो थोड़ा सोचने लगता है और कहता है, लगता है अनाया ने मेरे बारे में बहुत ज़्यादा रिसर्च की है, यहाँ तक कि उसे तान्या की वह सारे सिगरेट भी पता दिए जो हम लोगों को भी नहीं पता थे। सेक्रेटरी रजत कहता है, थोड़ी देर तो मैं मैडम को देखकर डर गया था। ये सुनकर हर्षवर्धन के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ जाती है और फिर वो सेक्रेटरी रजत को वहां से जाने का इशारा कर देता है। पीछे बैठा हुआ हर्षवर्धन अनाया के बारे में ही सोच रहा था, लेकिन उसे अनाया से कोई बुरी फीलिंग्स नहीं आ रही थी और वह थोड़ा थोड़ा अनाया पर यकीन करने लगा था। दूसरी ओर कार में बैठी हुई अनाया अपनी सेक्रेटरी रेशमा से कहती है, ध्यान रखना आज जो गलती हुई वह कभी दोबारा ना हो। सेक्रेटरी रेशमा समझ गई कि वह किस बारे में बात कर रही है। वह सर झुका कर कहती है, माफ करना मैडम, आइंदा से ऐसी गलती नहीं होगी। उसके बाद अनाया एक सुनसान घर के पास पहुंच जाती है और वहां उतर के अंदर चली जाती है। जाते हुए अनाया सेक्रेटरी रेशमा से कहती है, अब तुम चली जाओ यहाँ से, मुझे यहाँ से हर्षवर्धन पिक कर लेगा और आज से तुम भी यहीं पर रहोगी तो हमारे लिए इस इलाके में घर खरीद लो जहाँ पर हर्षवर्धन रहता है। एपिसोड नाइन। अनाया की बात सुनकर उसकी असिस्टेंट वहां से चली जाती है और अनाया भी अपनी मां के घर के अंदर चली जाती है।
अनाया कुछ सोचते हुए अंदर चली जाती है और चारों ओर उस घर को देखने लगती है। वह अपनी माँ की यादों में खोई हुई थी और अपने बचपन के कुछ किस्से याद कर रही थी। तभी उसकी नज़र उसकी और उसकी माँ की कुछ तस्वीरों पर पड़ती है और वहाँ पर उसे एक पुराना एल्बम भी मिलता है जो उसकी मॉम का था, जिसमें उसमें उसकी मॉम की पुरानी तस्वीरें थी। और अनाया देखती है कि उसकी मॉम की एक तस्वीर में उसके साथ एक औरत है और वह कोई और नहीं बल्कि सीमा रावत है, हर्षवर्धन की माँ। अनाया वो तस्वीर देखकर कुछ सोचते हुए अपने मन में सोचती है, आज तो उसकी हर्षवर्धन से शादी हो चुकी है, अब उसका परिवार भी अनाया की जिंदगी का हिस्सा होगा। तभी अनाया को इसमें पुरानी तस्वीर नजर आती है जिसमें उसकी मॉम और हर्षवर्धन की मॉम गार्डन में बैठी हुई थी और उसके पास दो बच्चे खेल रहे थे। अनाया उसमें से एक बच्चे को वो पहचान जाती है, उसमें वह खुद थी। गौर से देखने पर उसे पता चलता है कि दूसरा बच्चा कोई और नहीं बल्कि हर्षवर्धन था। ये देखकर वो चौंक जाती है कि वह हर्षवर्धन को वो बचपन से जानती है। अनाया उस तस्वीर की फोटो खींच लेती है और हल्के से मुस्कुरा देती है। अनाया देखती है उसकी और हर्षवर्धन की कुछ और तस्वीरें भी रखी हुई है। वह गौर से उस तस्वीर को देखती है। उसमें अनाया बहुत छोटी सी थी, लेकिन हर्षवर्धन थोड़ा बड़ा नजर आ रहा था और देखने से ऐसा लग रहा था कि हर्षवर्धन को खेलने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, उसे जबरदस्ती अपने पास उसे बिठाया हुई है। ये देखकर अनाया कहती है, इसका मतलब हर्षवर्धन बचपन से ही खड़ूस है और उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कान तैर जाती है। थोड़ी देर एल्बम देखने के बाद अनाया अंदर जाकर अपनी मॉम की यादों में खो जाती है। इधर दूसरी ओर हर्षवर्धन की केबिन में उसका सेक्रेटरी रजत अनाया की पूरी फाइल लेकर आ जाता है। उस फाइल में देखकर हर्षवर्धन को पता चलता है कि अनाया की एक सौतेली माँ और बहन भी है। इतना ही नहीं, अनाया का एक बॉयफ्रेंड भी है और सात साल पहले किस बीमारी की वजह से अनाया को एक छोटे से गांव में भेज दिया गया था उसका इलाज के लिए। अनाया तब से ही वहां रह रही है। ये देखकर हर्षवर्धन थोड़ा चौंक जाता है क्योंकि अनाया ने कहा था कि वह डॉक्टरी की पढ़ाई कर रही है और आज भी फॉरेन से लौटी है। तभी हर्षवर्धन को कुछ अजीब लगता है कि अगर वह आज ही फॉरेन से लौटी है तो उसे मेरे बारे में इतना सब कुछ कैसे पता है। तभी उसे अनाया की सेक्रेटरी रेशमा की बात याद आती है। उसने कहा था कि वह सिर्फ यहाँ पर मेरी मदद करने के लिए लौटी थी। ये जानकर हर्षवर्धन को खुशी होती है। अनाया यहाँ पर सिर्फ उसकी मदद करने के लिए इतनी दूर तक आई थी, लेकिन उसे इस बात की क्यूरोसिटी भी होती है कि वह उसे कैसे जानती है।
वह आगे भी अनायास फाइल पढ़ता रहता है। उसे पता चलता है अनाया का परिवार सिर्फ बाहर से ही अच्छा है, वो अनाया के साथ बिल्कुल भी अच्छा व्यवहार नहीं कर रहा। और उसे अनाया के डेट का सीक्रेट में पता चल जाता है कि ये लोग अनाया के साथ अच्छा व्यवहार इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि वह सारी प्रॉपर्टी अनाया की मां की है और अब अनाया उसकी उसकी एकलौती वारिस है। तभी हर्षवर्धन को उसकी मां के विल के बारे में भी पता चल जाता है कि जो भी अनाया से शादी करेगा ये प्रॉपर्टी सिर्फ उसी के नाम हो सकती है और किसी का नाम नहीं। ये देखते ही हर्षवर्धन चौंक जाता है क्योंकि अनाया ने उस पर यकीन किया था और बिना कुछ सोचे समझे उसे शादी कर ली थी। अब हर्षवर्धन को ये भी पता चल गया था कि अनाया उसके पास पैसों की वजह से नहीं आई है। हर्षवर्धन ऐसे ही एक के बाद एक पन्ने पलटते हुए पूरी फाइल पढ़ता है, लेकिन इन सब में उसे कुछ अजीब लगता है क्योंकि इस फाइल में जो कुछ भी लिखा था अनाया ऐसी बिल्कुल भी नहीं थी। इसमें लिखा था अनाया एकदम होमलेस किटन की तरह है, लेकिन आज जो उसने अनाया का रूप देखा था वह किसी महारानी की तरह था और उसमें उतना रुतबा था कि किसी भी सल्तनत को अपने आगे झुका सके। उसके बाद उसे अनाया के कहे हुए आखिरी वर्ड याद आते हैं। अनाया ने कहा था उसके बारे में कुछ भी पता नहीं लग पाएगा और उसे जो कुछ भी जानना है वो खुद उसे पूछ ले। वो समझ जाता है कि अनाया ने ही अपनी पहचान छुपाई है और फिर हल्के से मुस्कुरा देता है। तभी उसके फ़ोन में मैसेज आता है। उसमें अनाया ने अपनी लोकेशन भेजी थी और अब तक शाम होने आई थी, तो हर्षवर्धन तुरंत कार लेकर अनाया को लेने के लिए निकल जाता है। ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ हर्षवर्धन का सेक्रेटरी रजत उसे उसी बंगलों के पास ले जाता है जहां पर अनाया थी। मोकाल बंगले से थोड़ी दूर पर की गई थी क्योंकि बंगले तक जाने वाली गली थोड़ी छोटी थी तो कार को बाहर ही रोक दिया गया था। हर्षवर्धन दूर से ही देखता है अनाया बंगलों से बाहर आ रही है और थोड़ी ही दूर पर कुछ आदमी खड़े हुए थे और वो कुछ गुंडे बदमाश लग रहे थे। हर्षवर्धन आसपास अपनी नजरें घुमाता है तो यह कोई पुरानी सी जगह थी और देखने से ऐसा लग रहा था यहाँ पर काफी सालों से कोई नहीं आया। हालांकि इसके गार्डन की हालत अच्छी थी। ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर कोई माली रखा हुआ है जो यहाँ के गार्डन की साफ सफाई करता है। अभी अनाया बाहर निकल कर रही थी कि वो गुंडे अनाया के पास आते लगते हैं और उसे हाथ लगाने की कोशिश करते हैं। ये देखकर हर्षवर्धन कार से बाहर निकलता है और उसके पीछे उसका सेक्रेटरी रजत भी। वो लोग तुरंत ही अनाया की मदद करने के लिए उसकी ओर बढ़ जाते हैं।
अभी तक अनाया का ध्यान हर्षवर्धन पर नहीं पड़ा था। वो अपने फ़ोन में ही कुछ देखते हुए आगे बढ़ रही थी और तभी उन लोगों ने उसका रास्ता रोक लिया। जब वह गुंडा अभी अनाया को छूने ही वाला था, तभी एक हाथ आकर उस गुंडे का हाथ पकड़ लेता है। ये देखकर वह गुंडा उस ओर देखता है तो वहाँ एक मास्क पहना हुआ आदमी खड़ा था। वो उस गुंडे को एक जोर का पंच लगाता है और गुंडा दूर जाकर गिरता है। वह तीन चार गुंडे थे, इसीलिए वह आदमी उसे फाइट करने लगा और उस आदमी के साथ एक और आदमी था। दूर खड़ा हर्षवर्धन ये सब कुछ देख रहा था और वह धीमे से चलकर अनाया के पास जाता है और उसकी कंधे पर अपना हाथ रखकर उसे पूछता है, तुम ठीक हो? अनाया हर्षवर्धन को अपने पास देखकर एक मुस्कान के साथ करती है, है मैं ठीक हूँ। तभी सेक्रेटरी रजत पीछे से आते हुए कहता है, सर मैं पुलिस को इन्फॉर्म कर देता हूँ। ये सुनते ही अनाया कहती है, नहीं रजत ऐसा मत करना। तो रजत फोन को वापस अपनी जेब में रख देता है। उतनी ही देर में उन दोनों बॉडीगार्ड ने उस सभी गुंडों को जमीन पर पटक दिया था। उसमें से एक गुंडा ध्यान बचाते हुए अनाया तक पहुंच जाता है और अभी अनाया पर अपने हाथ में रखे हुए चाकू से हमला करने ही वाला था कि हर्षवर्धन ये देखकर उसका हाथ पकड़ लेता है, लेकिन उस चक्कर में उसके हाथ पर हल्का सा कट लग जाता है। हर्षवर्धन के हाथ में चोट देखकर अनाया गुस्से में उस आदमी की ओर देखती है और उसके गर्दन पर एक जोरदार वार करती है। वह आदमी वहीं पर बेहोश हो जाता है। अनाया हर्षवर्धन के हाथ की ओर देखते हुए, क्या जरूरत थी तुम्हें बीच में हाथ डालने की, अगर ज्यादा लग जाती तो। फिर वह सेक्रेटरी रजत की ओर देखते हुए पूछती है, क्या कार में फर्स्ट एड बॉक्स है? सेक्रेटरी रजत हमें अपना सिर हिलाता है। अनाया हर्षवर्धन को लेकर कार की ओर बढ़ जाती है। जैसे ही वह लोग कार पर पहुंचते हैं, सेक्रेटरी रजत तुरंत फर्स्ट एड बॉक्स निकालकर अनाया के हाथ में रख देता है और अनाया उसमें से एंटीसेप्टिक निकालकर हर्षवर्धन के हाथ पर लगा देती है और उसके हाथ पर पट्टी कर देती है। तभी वह दोनों दर्द उन गुंडों को लेकर कार के पास आ जाते हैं। उसमें से एक गार्ड अनाया के पास आकर कहता है, मैडम इन लोगों का क्या करना है? अनाया सेक्रेटरी रजत की ओर देखते हुए कहती है, इन लोगों के साथ क्या करना है वो तुम देख लो, लेकिन ध्यान रहे यह बात पुलिस ने नहीं जानी चाहिए। सेक्रेटरी रजत हाँ में अपना सिर हिला देता है। इसके बाद अनाया उन गार्ड से कहती है, अब तुम लोग जा सकते हो, यहाँ से आगे रजत देख लेगा। वह कार्ड जैसे ही अंधेरे में से आए थे वैसे ही अंधेरे में गायब हो गए। उसके बाद हर्षवर्धन के बॉडीगार्ड उन गुंडों को लेकर वहां से चले गए। सेक्रेटरी रजत हर्षवर्धन और अनाया को लेकर निकल जाता है। कार में बैठी हुई अनाया हर्षवर्धन से पूछती है, हम कहाँ जा रहे हैं?
हर्षवर्धन अनाया की ओर देखते हुए कहता है, तुम बताओ तुम कहाँ जाना चाहती हो? अनाया कहती है, जहाँ तुम ले चलो वहाँ। इतना बोलकर वह अपनी आंखें विंक करती है। अनाया की इस शरारत पर हर्षवर्धन के चेहरे पर हल्की सी हंसी आ जाती है और वो रजत से उन्हें घर ले जाने को कहता है। एपिसोड टेन। तभी ड्राइव करता हवा रजत अनाया से पूछता है, मैडम आपने उन गुंडों को पुलिस को क्यों नहीं दिया? अनाया खिड़की के बाहर देखते हुए कहती है, क्योंकि वो कोई आम मवाली गुंडे नहीं थे, वो गुंडे किसी बिल्डर के लिए काम करते हैं। कुछ वक्त से उस प्रॉपर्टी पर किसी बिल्डर की नज़र है और वो लोग उस विला के ओनर को खोज रहे थे। जब वो लोग मुझ तक नहीं पहुंच पाए तो उन लोगों ने वहां इन गुंडों को रख दिया, इस उम्मीद में कि मैं कभी न कभी तो यहाँ जरूर आऊंगी और वो लोग मुझे मिलकर किसी भी तरह इस प्रॉपर्टी को खरीद पाए। अगर मैंने पुलिस में उन गुंडों को भेज दिया होता तो उस बिल्डर का प्लान सक्सेसफुल हो जाता और उसे पता चल जाता है कि इस प्रॉपर्टी की ओनर मैं हूँ। रजत और हर्षवर्धन अनाया की स्मार्टनेस देखकर उसे काफ़ी इम्प्रेस हुए। तभी रजत और एक सवाल पूछते हुए अनाया से कहता है, लेकिन मैडम इन सब के बारे में आपको कैसे पता? अनाया एक मिस्टीरियस स्माइल देते हुए रजत से कहती है, बिल्कुल वैसे ही जैसे मुझे ये पता है कि आज सुबह ही तुमने मेरी इन्फॉर्मेशन निकाली। ये सुनते ही रजत का पैर गलती से ब्रेक पर लग जाता है और कार सड़क के बीचों बीच रुक जाती है। हालांकि शाम का वक्त था और यह सुनसान सड़क थी, इस इलाके में ज़्यादा लोग नहीं रहते थे, इसलिए कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ। लेकिन ऐसे अचानक ब्रेक लगने से अनाया लड़खड़ा कर हर्षवर्धन पर गिर गई। हर्षवर्धन कड़क आवाज में रजत से कहता है, नज़र रोड पर रखो और ध्यान से कार चलाओ। फिर वह अपनी कोमल आवाज में अनाया से पूछता है, तुम ठीक हो? अनाया हाँ में अपना सिर हिलाते हुए कहती है, हाँ मैं ठीक हूँ। फिर वो शरारत भरी आवाज में कहती है, लेकिन लगता है सेक्रेटरी रजत को काफ़ी बड़ा झटका लगा ये सुनकर। इतना बोलकर हर्षवर्धन और अनाया दोनों ही मुस्कुराने लगते हैं। उसके बाद सेक्रेटरी रजत वापस कार स्टार्ट करके घर की ओर निकल जाते हैं। अन्य कुछ सोचते हुए हर्षवर्धन से कहती है, मुझे तुम्हारा लैपटॉप दो, मेरा लैपटॉप मेरी सेक्रेटरी के पास रह गया है। हर्षवर्धन तुरंत अपना लैपटॉप अनाया को देता है। अभी हर्षवर्धन अपना पासवर्ड बताने ही वाला था, उससे पहले ही अनाया ने उसका लैपटॉप खोल लिया। ये देखकर हर्षवर्धन अनाया से पूछता है, तुमने कितनी इन्फॉर्मेशन निकाली है मेरे बारे में की तुम्हें मेरे लैपटॉप का पासवर्ड भी पता है? ये बोलते हुए हर्षवर्धन अपना हाथ अनाया के कंधे पर रखता। अनाया भी उसे रोकती नहीं बल्कि उसके पूछे हुए सवाल के बदले अपने फ़ोन में एक फ़ोटो निकल के उसे दे देती है। हर्षवर्धन अनाया का फ़ोन अपने हाथ में लेकर उसमें वो फ़ोटो देखने लगता है। वो तस्वीर देखकर हर्षवर्धन के हाथ से फ़ोन छूटने ही वाला था। अनाया उसका हाथ पकड़ते हुए उसकी ओर देखती है। अभी वो कुछ बोलने ही वाला था कि रजत कार रोक देता है और कहता है, सर हम घर पहुंच गए हैं। रजत की आवाज़ से हर्षवर्धन होश में आता है और अनाया से कहता है, चलो अंदर घर में चलते हैं। इतना बोलकर हर्षवर्धन कार से बाहर निकलता है और दूसरी ओर जाके अनाया को कार से बाहर निकलने में मदद करता है। हर्षवर्धन अनाया का हाथ पकड़ के उसे घर के अंदर ले जाने लगता है। जैसे ही वो दोनों दरवाजे पर पहुंचते हैं तो हर्षवर्धन अनाया का हाथ पकड़ के उसे रोक लेता है और उसे पूछता है, क्या तुम ये सच में करना चाहती हो? अनाया उसकी ओर देखकर कहती है, क्या मतलब है तुम्हारा? हर्षवर्धन सीरियस होते हुए अनाया की कमर में हाथ डालकर उसे अपनी ओर खींचता है और कहता है, यही कि अगर तुम एक बार मेरी होगी तो वापस लौटने का कोई रास्ता नहीं होगा। अनाया उसकी बात सुनकर हल्के से मुस्कुराती है। अनाया को मुस्कुराते देख हर्षवर्धन उसे कहता है, मुझे धोखे से सख्त नफरत है अनाया। अगर तुम अपनी जिंदगी में अगर किसी और को प्यार करती हो तो तुम अभी भी यहाँ से लौट सकती हो, लेकिन मेरी बनने के बाद जाना। इतना बोलकर वो अपनी बात अधूरी ही छोड़ देता है। हर्षवर्धन की बात सुनकर अनाया उसके गले में हाथ डाल के एक झटके से उसे अपनी ओर खींचती है और कहती है, अगर किसी और से प्यार होता तो तुमसे शादी ही नहीं करती। और रही बात तुम्हारे दूसरे सवाल की तो सुनो, अगर तुम्हें धोखा देना होता तो अपना सारा काम छोड़ के सिर्फ तुम्हें इस लड़की से बचाने के लिए यहाँ नहीं आती। ये सुनकर हर्षवर्धन कहता है, क्या तुम सच में सिर्फ मेरे लिए वापस इंडिया आई हो? अनाया कहती है, लगता है तुम्हें रजत की लाई रिपोर्ट पर कुछ ज़्यादा ही भरोसा है। मैंने तुमसे कहा था कि तुम्हें जो कुछ भी जानना है मेरे बारे में वो तुम मुझे ही पूछना। हर्षवर्धन हल्के से मुस्कुराता है और अनाया से पूछता है, तो तुम मिसेस रावत बनने के लिए तैयार हो? ये सुनकर अनाया उसे कहती, क्या मैं तुम पर यकीन कर सकती हूँ? ये सुनकर हर्षवर्धन वादे के तौर पर उसके माथे पर एक किस कर लेता है। अनाया कई सालों के बाद अपने पन का एहसास होता है। उसके बाद हर्षवर्धन अनाया को अपनी गोद में उठा लेता है और उसे कहता है, इस घर के अंदर मैं सिर्फ तुम्हार पति हूँ और तुम सिर्फ मेरी वाइफ। न ही मैं हर्षवर्धन रावत एक कंपनी का मालिक और न ही तुम कोई डॉक्टर हो। यहाँ सिर्फ हम दोनों हस्बैंड वाइफ ही होगे। इतना बोलकर वो अनाया को ऐसे ही अपनी बाहों में लेकर अंदर चला जाता है और अनाया को सोफे पर बिठाकर खुद भी उसके पास बैठ जाता है।
और अनाया को एक साइड से गले लगाते हुए पूछता है, ये तस्वीर तुम्हारे पास कैसे आई? इसमें मैं हूँ, मेरी मॉम है और मेरी मॉम की एक दोस्त और उसकी बेटी है, लेकिन मुझे इनका नाम नहीं पता। अनाया उसकी ओर देखते हुए कहती है, इनका नाम गीता कपूर है। नाम सुनते ही हर्षवर्धन समझ गया कि इस फोटो में जो लड़की है वो अनाया ही है। वो खुश होते हुए कहता है, कब से पीछा कर रही हो मेरा? अनाया कहती है, ये तस्वीर तो मुझे आज ही मॉम के घर से मिली है। हर्षवर्धन कहता है, लेकिन जहाँ तक मैं तुम्हें समझ पाया हूँ तुम ये बात पहले से ही जानती थी कि मैं कौन हूँ। अनाया कहती है, हाँ मैं जानती थी तुम मेरी मॉम के बेस्ट फ्रेंड के बेटे हो। हर्षवर्धन कहता है, भूख लगी है क्या? अनाया हाँ में अपना सिर हिला देती है। हर्षवर्धन कहता है, चलो डिनर करते हैं। फिर वो दोनों डिनर टेबल पर बैठते हैं। अनाया खाने का एक बाइट लेते हुए हर्षवर्धन से कहती है, चलो अब ये भी बता दो मुझे इंडिया क्यों बुलाया है। ये सुनकर हर्षवर्धन अपने हाथ में पकड़ा हुआ निवाला ऐसे ही पकड़े हुए अनाया की ओर देखकर कहता है, क्या मतलब है तुम्हारा? अनाया अपना डिनर एंजॉय करते हुए कहती है, मुझे पता है तुम काफ़ी टाइम से मुझे खोज रहे थे। हर्षवर्धन अभी भी कुछ नहीं जानता ऐसा नाटक करते हुए कहता है, मैं तुम्हें क्यों खोजने लगा, मैं तो तुम्हें जानता तक नहीं था। अनाया अपने हाथ में रखी हुई बाइट खाते हुए हर्षवर्धन से कहती है, तुम कई सालों से उस इंसान को ढूंढ रहे हो जो छुपकर तुम्हारी मदद कर रहा है, लेकिन तुम उसमें नाकामयाब रहे। यहाँ तक कि दो बार तो तुम उस मुझ तक तकरीबन पहुँच चुके थे। जब तुम्हें मुझ तक पहुँचने का कोई रास्ता नहीं मिला तो तुमने सोचा क्यों ना मुझे ही इंडिया बुलाया जाए अपने पास, इसीलिए तुमने खुद को ही प्रॉब्लम में डाल दिया। सोचकर थोड़ा अजीब लगता है कि आज तक जिस इंसान की खबर छापने में पूरी इंडस्ट्री डरती आई है, आज उसी इंसान पर मीडिया वालों ने स्कैंडल पब्लिक्स कर दिया और उस पर से तुमने उसके खिलाफ कुछ किया भी नहीं। सुनकर थोड़ी हैरानी होती है। इतना बोलकर वह हर्षवर्धन की वह देखती है और कहती है, तुम्हें भी होती होगी। इतना ही नहीं, जिस रावत विला में परिंदा भी पर नहीं मार सकता उसके पास एक एक्ट्रेस रहने के लिए आ गई और तुमने उसे रहने भी दिया। यहाँ तक कि आज सुबह जब तक तुम मुझसे मिले नहीं थे, उससे पहले इस घर के अंदर तकरीबन पांच खुफिया कैमरा और कई सारे बग्स आवाज रिकॉर्ड करने का यंत्र लगे हुए थे।
जो हमारे यहाँ पहुँचने से पहले ही निकाल लिए गए। तो तब तुम मुझे बताओ क्यों बुलाया मुझे इंडिया? हर्षवर्धन मुस्कुराते हुए कहता है, मैं सिर्फ जानना चाहता था वह कौन है जो मेरी मदद कर रहा है, जिसे मेरी फिक्र है। अनाया कहती है, तो फिर तुमने मुझसे शादी क्यों की? तुम कोई बहाना भी लगा सकते थे। ये सुनकर हर्षवर्धन मुस्कुराते हुए अपने प्लेट से एक चम्मच भर कर अनाया की आगे करते हुए कहता है, तुम्हें मिलने के बाद मुझे पता चल गया कि शायद तुमसे ज़्यादा भरोसा मैं इस दुनिया में किसी पर भी नहीं कर पाऊंगा। यही वजह थी कि मैंने तुमसे शादी की। हर्षवर्धन के हाथ से निवाला खाते हुए अनाया पूछती है, लेकिन तुम्हें ये यकीन कैसे था कि मैं तुमसे शादी करने के लिए मना नहीं करूंगी? अपना डिनर करते हुए बड़े आराम से हर्षवर्धन कहता है, तुम मेरे बारे में पहले से ही सब कुछ जानती थी, उसके बाद भी तुम इंडिया आई। इसका साफ मतलब है कि तुम भी मुझ पर यकीन करती हो। फिर अपनी गहरी आंखों से अनाया की आंखों में देखते हुए कहता है, और मुझे तुम्हारे यकीन पर भरोसा था कि तुम शादी के लिए मना नहीं करोगी। अनाया के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ जाती है। फिर वह हर्षवर्धन से पूछती है, और तुम कितना जानते हो मेरे बारे में? हर्षवर्धन कहता है, बस थोड़ा सा, जैसे कि तुम दुनिया की नंबर वन न्यूरोसर्जन हो, जिसे मिलने के लिए अमीर से अमीर आदमी और यहाँ तक कई सारे पॉलिटिशियन और कई सारे अंडरवर्ल्ड के लोग तरसते हैं। ऐसा माना जाता है जो भी तुमसे इलाज करवाता है उसकी जिंदगी बढ़ जाती है, और तुम दुनिया की नामी फार्मा कंपनी की मालकिन भी हो। उसके अलावा तुम एक बहुत अच्छी पेंटर भी हो। क्या हर्षवर्धन और अनाया एक दूसरे के लिए ही बने हैं? और कितना जानता है हर्षवर्धन अनाया के बारे में? क्या उसकी भी कोई और आइडेंटिटी है? गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के लिए लाइक का टारगेट 400 है। जैसे ही 400 लाइक्स हो जाएंगे तुरंत अगला एपिसोड आ जाएगा। तो अगर आपको जल्दी से नेक्स्ट एपिसोड चाहिए तो वीडियो को अभी लाइक करो। Thanks for watching.